स्टार्ट करते हैं, इसकी टेस्ट सीरीज बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा Civil Services Study के। पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कथन सही है? 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की जो प्रथम बैठक थी उसकी अध्यक्षता अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने पंडित जवाहरलाल नेहरू को निर्विरोध संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया था। देखिए पहला वाला तो सही है लेकिन दूसरा गलत है। पंडित जवाहरलाल नेहरू की जगह होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो दो को हटा दीजिए। तो 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया था। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक वर्ष 1964 में अस्तित्व में आया और यह उद्योगों को अल्पकालिक ऋण प्रदान करता है। आईडीबीआई जुलाई 1964 में अस्तित्व में आया, सही है, ये दीर्घकालिक ऋण प्रदान करता है उद्योगों को। तो भारतीय औद्योगिक विकास बैंक जो है आईडीबीआई 1 जुलाई 1964 को अस्तित्व में आया और यह उद्योगों को दीर्घकालिक ऋण तथा अन्य विकासात्मक सुविधाएं प्रदान करता है। ठीक है, दीर्घकालिक ऋण है, अल्पकालिक नहीं। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से पौधे के प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद हैं? प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में क्या कौन-कौन से उत्पाद बनते हैं? Oxygen, carbohydrate, carbon dioxide, carbohydrate, oxygen nitrogen, oxygen protein. देखिए ऑक्सीजन प्रोटीन को हटा दीजिए, नाइट्रोजन हटा दीजिए, यहाँ हटा दीजिए, सी ओ टू तो ग्रहण करते हैं ना, ऑक्सीजन रिलीज होती है और कार्बोहाइड्रेट, तो ए हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, तो पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में जो है भोजन बनाते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं और कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मानव का जो हृदय है वो चार कक्षों में बटा होता है और ऑस्टियोसाइट अस्थि में, कंड्रोसाइट उपास्थि में और थ्रोम्बोसाइट रुधिर में पाया जाता है। दोनों सही हैं। ठीक है, दोनों के दोनों करेक्ट हैं। ये चार वेशमी होता है मनुष्य का हृदय, दो होते हैं अलिंद और दो होते हैं निलय। नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित को सुमेलित करना है। बी वन के सामने राइबोफ्लेविन, बी टू के सामने थायमिन, बी सिक्स के सामने पायरिडॉक्सिन और बी बारह के सामने साइनोकोबालामिन। देखिए बी वन का रासायनिक नाम है थायमिन, बी टू का है राइबोफ्लेविन, बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी बारह का साइनोकोबालामिन। तो ए का हो जाएगा बी, बी का हो जाएगा वन, बाकी तीन का सी है और चार का डी है। तो ए हो जाएगा बी से, बी हो जाएगा ए से, बाकी तीन का सी और चार का डी, ए ही हो जाएगा। तो विटामिन बी वन का थायमिन, बी टू का राइबोफ्लेविन, बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी बारह का है साइनोकोबालामिन, बाकी डी का कैल्सीफेरॉल, ई का टोकोफेरॉल, के का फिलोक्विनोन, ए का रेटिनॉल। ये सब इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, पूछ लिए जाते हैं। अगर पूछा है कि बेरी बेरी किस विटामिन की कमी से होता है तो उत्तर है थायमिन। और ये प्रश्न पूछा था अभी यूपीपीसीएस में, वहाँ लिखा था राइबोफ्लेविन।
क्वेश्चन नंबर सात पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा सही कथन उसकी पहचान करनी है। भारत के संविधान की उद्देशिका में यानी प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है। कौन कौन से वो तीन प्रकार के न्याय? और दूसरा स्टेटमेंट है, सामाजिक न्याय से तात्पर्य है कि प्रत्येक व्यक्ति के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव किए समान व्यवहार। बिल्कुल सही है, संविधान की उद्देशिका प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। और पाँच प्रकार की है स्वतंत्रता और दो प्रकार की है समता या समानता। तो भारत के संविधान की उद्देशिका अथवा प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। और सामाजिक न्याय से तात्पर्य है कि प्रत्येक व्यक्ति के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव किए समान व्यवहार करना। और आर्थिक न्याय से तात्पर्य है कि आर्थिक आधार पर किसी के साथ भेदभाव न होना। और राजनीतिक न्याय का अर्थ है कि प्रत्येक व्यक्ति को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होना। देखिए, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के इन तत्वों को कहाँ से लिया गया है? रूस के बोल्शेविक क्रांति से। क्वेश्चन नंबर आठ पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन से एल्युमिनियम के मुख्य खनिज हैं? बॉक्साइट, फेल्सपर, क्रायोलाइट। बॉक्साइट तो है, क्रायोलाइट है क्या? क्रायोलाइट भी है, फेल्सपर भी है, तीनों के तीनों हो गए, डी है इसका आंसर। तो एल्युमिनियम मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता, संयुक्त अवस्था में यह धातु विभिन्न अयस्कों के रूप में पाया जाता है। एल्युमिनियम के मुख्य खनिज बॉक्साइट, फेल्सपर और क्रायोलाइट आदि हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। न्यूट्रॉन के संबंध में कौन सा सही है? न्यूट्रॉन एक आवेश रहित मूलभूत कण है, इसकी खोज की थी जेम्स चैडविक ने और इसे एन प्रतीक चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है। उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। देखिए, बिल्कुल न्यूट्रॉन एक आवेश रहित मूलभूत कण है, जेम्स चैडविक ने खोज की थी, एन प्रतीक चिन्ह से दर्शाया जाता है, सारे के सारे करेक्ट होगा डी। तो न्यूट्रॉन एक आवेश रहित मूलभूत कण है, यूपीपीसीएस में पूछा गया था ये, जो नाभिक के परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन के साथ पाए जाते हैं और जेम्स चैडविक ने खोज की थी इसकी। एन प्रतीक चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है न्यूट्रॉन को। तो नाभिक के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पाए जाते हैं, बाहर होता है इलेक्ट्रॉन जिस पर होता है निगेटिव चार्ज। दसवां प्रश्न, इनमें से कौन सा इंद्रधनुष बनने का कारण है? पूर्णांतरिक परावर्तन, अपवर्तन, परावर्तन। पूर्णांतरिक परावर्तन, अपवर्तन और परावर्तन तीनों। तो इंद्रधनुष बनने का कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, अपवर्तन, रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन परावर्तन, तीनों के तीनों, तो डी होगा इसका आंसर। तो इंद्रधनुष का बन, इंद्रधनुष बनने का कारण जो है परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन और अपवर्तन है। इंद्रधनुष हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में दिखाई देता है और यह प्रातः पश्चिम में एवं सायंकाल में जो है पूर्व दिशा में ही दिखाई देता है। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। चरकुला नृत्य जो है उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र से संबंधित है और यह जो नृत्य है वो होली या उसके दूसरे दिन रात्रि के समय में गाँव में लोगों के द्वारा सिर पर मिट्टी के घड़े रखकर किया जाता है और इस घड़े के ऊपर दिया और रखा जाता है। दोनों सही हैं।
तो चरकुला नृत्य जो है उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का है? ब्रज क्षेत्र का है। यह नृत्य होली के दिन या होली के अगले दिन रात्रि के समय में गाँव के लोगों के द्वारा सिर पर मिट्टी के घड़े और घड़े के ऊपर दीपक, वो भी जलता हुआ रखकर जो है किया जाता चरकुला। पंपास, बारहवां प्रश्न है, पंपास दक्षिण अमेरिका में शीतोष्ण घास स्थलों को पंपास कहा जाता है क्या? और यह घास का मैदान मुख्य रूप से अर्जेंटीना में स्थित है क्या? दोनों सही हैं, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो दोनों के दोनों करेक्ट हो गए। घास के मैदान पूछ ले जाते हैं, पंपास, सवाना बड़े पूछे जाते हैं, और प्रेरी हो गया, स्टेपी हो गया। तेरहवां प्रश्न है, डिगबोई परीक्षणशाला की स्थापना कब की गई थी? डिगबोई जो असम में स्थित है, इस परिष्करणशाला की स्थापना की गई थी देश की आज़ादी से पहले है ये, तो 1950 को हटा दीजिए, 55 को हटा दीजिए, बंगाल विभाजन से ही पहले है, 1905 से 1901 में। तो डिगबोई परिष्करणशाला की स्थापना असम ऑयल कंपनी लिमिटेड द्वारा वर्ष 1901 में की गई थी। नंबर 14 पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, रिक्टर स्केल का प्रयोग भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। और जेम्स रिक्टर, देखिए एक्टर नहीं है, रिक्टर लिखना था, जेम्स रिक्टर के नाम पर इस पैमाने का जो नाम है वो रिक्टर स्केल पड़ा। गलती के बाद भी गलत है दूसरा, क्योंकि वो जेम्स नहीं बल्कि चार्ल्स रिक्टर थे। रिक्टर पैमाने का प्रयोग भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है, करेक्ट है। चार्ल्स रिक्टर के नाम पर इस पैमाने का नाम रिक्टर स्केल पड़ा, जेम्स रिक्टर नहीं या जेम्स एक्टर नहीं। पहला करेक्ट, दूसरा इनकरेक्ट। तो रिक्टर स्केल का प्रयोग भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किया था और चार्ल्स रिक्टर के नाम पर इस पैमाने का नाम पड़ा रिक्टर स्केल। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही सुमेलित नहीं है? ग्रेट हिमालय का दूसरा नाम हिमाद्री, पश्चिमी घाट का दूसरा नाम सह्याद्री, डायनामो परिवर्तित करता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में और रेक्टिफायर एसी को डीसी में। देखिए रेक्टिफायर तो सही है, अल्टरनेट करंट को डायरेक्ट करंट में परिवर्तित करता है एसी को डीसी में। पश्चिमी घाट का दूसरा नाम बिल्कुल सह्याद्री है, या सह्याद्री को कह सकते हैं पश्चिमी घाट। ग्रेट हिमालय या बृहद हिमालय या महान हिमालय का दूसरा नाम है हिमाद्री। लेकिन डायनामो तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है ना, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है डायनामो, गलत है यहाँ पर सी। निम्न में से कौन सा कथन सही है? 1907 के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता के सामने लिखा डॉक्टर रास बिहारी बोस, और 1916 के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता के सामने लिखा अंबिका चरण मजूमदार। ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, घोष होना चाहिए, ठीक है। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट ही है वैसे, सी है इसका आंसर, सी, दोनों के दोनों सही हैं। तो देखिए नरम दल और गरम दल के बीच विभाजन वर्ष 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रास बिहारी घोष ने की थी और वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से कांग्रेस के ये दोनों दल एक हो गए और कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी अंबिका चरण मजुमदार ने। 1916 का अधिवेशन लखनऊ का, 1907 का कांग्रेस अधिवेशन, उसका भी याद रखिए रास बिहारी घोष।
अठारहवां प्रश्न क्या कहना चाहता है? उनतीस मार्च डैश को डैश मंगल बंगाल इन्फेंट्री के मंगल पांडे ने विद्रोह की पहली गोली बैरकपुर में चलाई थी। मंगल पांडे को 8 अप्रैल डैश को फांसी पर लटका दिया गया और चौंतीसवीं रेजिमेंट को भंग कर दिया गया। तो फिलिंग द ब्लैंक्स कौन सा करेक्ट होगा इसमें? देखिए, मंगल पांडे चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के जवान थे या चौबीसवीं? चौबीसवीं के तो थे नहीं, तो चौबीस चौबीस को एलिमिनेट कर दीजिए। तो उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को चौंतीसवीं बंगाल इन्फेंट्री के मंगल पांडे ने विद्रोह की पहली गोली गोली जो बैरकपुर में चलाई और मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को, तो हटा दीजिए, सत्तावन होना चाहिए, ठीक है, सत्तावन को फांसी पर लटका दिया गया और चौंतीसवीं रेजिमेंट को भंग कर दिया गया। तो यहाँ सत्तावन, यहाँ सत्तावन ठीक है, लेकिन चौबीसवीं गलत है, यहाँ सत्तावन, यहाँ भी सत्तावन होना चाहिए, ये गलत हो जाएगा, चौंतीसवीं सही है, चौंतीस सही है, सत्तावन सही है, अट्ठावन गलत है, तो बी ही सही होगा इसका उत्तर, ठीक है। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को चौंतीसवीं बंगाल इन्फेंट्री के मंगल पांडे ने विद्रोह की पहली गोली बैरकपुर में चलाई और मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी पर लटका दिया गया और चौंतीसवीं रेजिमेंट को भंग कर दिया गया, बी, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन, चौंतीसवीं बंगाल और अठारह सौ सत्तावन में फांसी। क्वेश्चन नंबर 19 पर आ जाइए। राजा राम मोहन राय को निम्नलिखित में से क्या क्या कहा जाता है? भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारत, नए भारत का पैगंबर, नव प्रभात का तारा और नव जागरण का अग्रदूत। देखिए, भारतीय पुनर्जागरण का पिता तो कहा जाता है, नवजागरण का अग्रदूत भी कहा जाता है, एक और चार है नहीं है क्योंकि नए भारत का पैगंबर भी कहा जाता है, नव प्रभात का तारा भी कहा जाता है, सब कुछ कहा जाता है। डी है इसका आंसर, वन टू थ्री फोर। तो राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता, नए भारत का पैगंबर और नव प्रभात का तारा और नव जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था जिसमें बाबर को विजय प्राप्त हुई और इब्राहिम लोदी युद्ध क्षेत्र में मारा गया? देखिए, पानीपत का युद्ध, first battle of Panipat, Khanwa, Chanderi, Ghaghara, ये सब बाबर के द्वारा लड़े गए युद्ध हैं। पानीपत के दूसरे युद्ध में तो अकबर था, तो इसको तो हटा दीजिए। खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को हराया था, इसमें भी हटा दीजिए। यहाँ बात हो रही है इब्राहिम लोदी की, तो पानीपत के प्रथम युद्ध की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। चंदेरी के युद्ध में बाबर ने मेदिनी राय को हराया था, तो ये भी हट जाएगा। सी इसका आंसर हो जाएगा। तो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था इक्कीस अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, और इस युद्ध में बाबर को विजय प्राप्त हुई और इब्राहिम लोदी युद्ध युद्ध क्षेत्र में मारा गया। और दूसरा युद्ध जो हुआ था पानीपत का, वो हुआ था अकबर और हेमू के बीच, ठीक है, 1526 में, हाँ पंद्रह सौ छप्पन में, पहला 1526, दूसरा 1556 और तीसरा हुआ था 1761 में मराठा और अफगानों के।